हमारे गृह मंत्री श्री अमित भाई शाह जी और यहां उपस्थित इतनी बड़ी संख्या में इस विजय उत्सव में आए हुए हमारे सभी समर्थक, कार्यकर्ता बंधु, मीडिया के मेरे साथी, प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के मेरे साथी और देश भर से टेलीविजन के माध्यम से जुड़े हुए हमारे करोड़ों कार्यकर्ता और भारत की यशस्वी जनता, आज ये बहुत ही खुशी की का विषय है कि आज इस धन्यवाद मोदी जी को देने के लिए और विजय उत्सव मनाने के लिए इतनी बड़ी संख्या में उत्साह के साथ आए हुए हैं कार्यकर्ता। आप सब लोगों की तरफ से और भारतीय जनता पार्टी के लाखों कार्यकर्ताओं की ओर से सबसे पहले इस कार्यक्रम में मैं आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। हमें सबको स्मरण है कि चाहे चुनाव की बेला हो, चाहे देश को नेतृत्व करने की बात हो और देश को समस्याओं से निकालने का, अब जिसे हम कहते हैं कि आपदा को अवसर में बदलने में आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने हमेशा देश को, पार्टी को, देश की जनता को फ्रंट से लीड किया है। ऐसे हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी का मैं अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। मैं आज सभी एनडीए के साथी दल और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, जिन्होंने अथक प्रयास के साथ पीछे कई महीनों से अथक प्रयास किया और एनडीए को जो जीत दिलाई है, उसके लिए मैं साथी दलों का और हमारे कार्यकर्ताओं का और साथी दलों के कार्यकर्ताओं का भी हार्दिक धन्यवाद देता हूं और उनका भी मैं अभिनंदन करता हूं। मैं भारतीय जनता पार्टी की ओर से देश के करोड़ों हमारे देशवासियों को जो प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में विश्वास करते हुए एक ऐतिहासिक पल, एक ऐतिहासिक घड़ी के चश्मदीद गवाह बनने का हम सबको सौभाग्य दिया, ऐसे हमारे मतदाता बंधु जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को अपना आशीर्वाद दिया और प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व को आगे बढ़ाने का काम किया, ऐसे करोड़ों करोड़ों देशवासियों को मैं पार्टी की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। हम जानते हैं देश ने एक नई करवट राजनीति में ली और एक नया इतिहास रचा है 2014 के पश्चात। हम जानते हैं कि 2014 के बाद मोदी जी के नेतृत्व में एक मजबूत सरकार बनकर के आई, मजबूत सरकार। और हमने देखा कि इस मजबूत सरकार को 2019 में फिर से भारत की जनता का आशीर्वाद मिला और देश के चाहे कोई आपदा आई, चाहे समस्याएं आई, चाहे गरीबों के उत्थान के विषय थे, प्रधानमंत्री मोदी जी की नीतियों को फिर से 2024 में आशीर्वाद देते हुए इस ऐतिहासिक घड़ी को हम देख रहे हैं, जब प्रधानमंत्री मोदी जी तीसरी बार लगातार प्रधानमंत्री बन रहे हैं। इस बात को भी हमने देखा, ये भी हम इसके अभी हम साक्षी हैं। मित्रों,
प्रधानमंत्री मुस्कुरा भी रहे हैं। इतनी तमाम रैलियां, व्यस्ततम शेड्यूल और उसके बाद इसी ऊर्जा के साथ, मुस्कुराहट के साथ कार्यकर्ताओं को संबोधित करना, उसी का इंतजार भी किया जा रहा है। बहरहाल हम लगातार चर्चा भी कर रहे हैं, बेहद खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, गंगवानी साहब भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे भी हम चर्चा के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। गंगवानी साहब, सबसे पहले पॉलिटिकल सिनेरियो, आपका क्विक एक रिएक्शन, फिर सवाल।
महत्वपूर्ण है कि लगातार जिस प्रकार से मोदी जी और इनके लगातार वरिष्ठ नेता इस बात का दावा करते रहे कि 400 सीट लाएंगे या मिशन 370 की बात आज कहीं ना कहीं उसकी जो है उस जुमलेबाजी साबित हो रही है, उसकी हवा पूरी तरह निकल चुकी है। आज लगातार जिस प्रकार से मोदी जी के चेहरे पे चुनाव लड़ने की बात की गई, आज सवेरे जब मैं ये चुनाव के परिणाम शुरू हुए तो माननीय मोदी जी 6000 वोट से पीछे थे। और सबसे महत्वपूर्ण, लगातार मोदी जी कभी मछली पे, कभी मटन पे, कभी मुसलमान पे, कभी मंगलसूत्र पे, कभी मुजरे पे, कभी घुसपैठिए पे, कभी पाकिस्तान पे या ज़्यादा बच्चा पैदा करने वाले इस प्रकार के बयान देके धार्मिक, जातिगत और सामाजिक ध्रुवीकरण का प्रयास करते रहे।
ठीक,
लेकिन सबसे महत्वपूर्ण आज उत्तर प्रदेश जो देश का सबसे बड़ा राज्य है, जहां से 80 सीटें आती है, ये कहा जाता है कि दिल्ली की कुर्सी का रास्ता उत्तर प्रदेश की जनता तय करती है।
हाँ, नहीं ठीक है,
आज अयोध्या के राम मंदिर का जो क्रेडिट मैं कंप्लीट कर लूं कि अयोध्या के राम मंदिर का जो क्रेडिट लेने का प्रयास किया जाता रहा, अयोध्या की जनता ने नकार दिया। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी हारती है, बाकी 5 से 6 मंत्री की स्थिति टाइट है।
हम्म
माननीय मोदी जी प्रधानमंत्री जैसे गरिमा वाले पद पे हैं, मात्र 1.5 लाख जो वोटों से जीत है, कहीं ना कहीं माननीय प्रधानमंत्री जी की नैतिक हार है।
हम्म ठीक ठीक ठीक।
तो ये ये महत्वपूर्ण है कि इसको ये सफलता जरूर मान रहे हैं।
नहीं गंगवानी साहब, मैंने आपको पूरा सुना, आपने बहुत अच्छी बात कही। डॉक्टर पांडे कल हमारे साथ जुड़े हुए थे, मैंने उनसे एक सवाल किया था, परसों हमारे साथ जुड़े हुए थे।
जी। जी। जी।
सवाल मैंने दरअसल उनसे ये कर लिया कि दो दिन पहले 333 आप कह रहे थे, अब आप दो सौ पंचानवे कह रहे हैं, तो वो नाराज हो गए।
जी।
उन्होंने कहा कि दो सौ पंचानवे से ऊपर आंकड़ा आपने भी ज्यादा बताया था, जनादेश है। दिनेश सर, आपके पास आना चाहूंगा। ये चाय की गुमठी से जुड़ा हुआ सवाल है जिसमें इस वक्त बीजेपी और प्रधानमंत्री मोदी आगे नजर आते हैं। सवाल यह है, मैं कॉर्पोरेट चर्चा बता रहा हूं, जो रोज टीवी नहीं देखती, जो आज टीवी देख रही थी, आज वो चर्चा कर रहे थे। उन्होंने मुझसे ये कहा, उन्होंने अपनी इच्छा व्यक्त की कि सरकार चाहे जो आए वो हार्ड फैसले लेने वाली हो और खंडित जनादेश वाली ना हो, जिसमें हमेशा ब्लैकमेलिंग का डर रहे। यह एक चीज अभी भी बीजेपी को आगे रखे हुए है। दिनेश सर।
देखिए, जो बहुत सारी चीजें हैं जो गठबंधन में संभव नहीं होती, हमारे हमारी बातचीत में हो सकती हैं।
हाँ,
फॉर एग्जाम्पल आप देखिए, यदि चंद्रबाबू नायडू गठबंधन के सदस्य होंगे, आंध्र प्रदेश में उनका जो मैनिफेस्टो है जो चार परसेंट मुस्लिमों को आरक्षण देता है, जो पूरे देश में जिस तरह का एक नैरेटिव बनाया है चुनाव के दौरान, क्या उसमें ये आरक्षण भारतीय जनता पार्टी स्वीकार करेगी?
हाँ, हाँ,
क्या उन्हें ये स्वीकार होगा?
ठीक,
तो कहीं ना कहीं ऐसे कुछ ऐसे इशू इस चुनाव में जनरेट हुए हैं जो गठबंधन की राजनीति को नए सिरे से कहीं ना कहीं आपको परिभाषित करना होगा।
<laughs> हाँ जी,
जो चीजें आप चुनाव बीत गया है, आप पीछे छोड़कर आप नए सिरे से अपने आप को तैयार करेंगे, तभी कुछ फैसले ले पाएंगे। आपके मंत्रिमंडल का भी जो है आपकी मर्जी का नहीं होगा, क्योंकि गठबंधन के सदस्यों की अपनी भी तो एक डिमांड होगी ना कि उन्हें
हाँ, जी जी,
हम्म,
क्या चाहिए, किस तरह की मिनिस्ट्री चाहिए।
सभी को एडजस्ट करना भी होगा।
बहुत सारी चीजें हैं जिस पर सबको एडजस्ट और कंप्रोमाइज।
और नीतीश जी भी होंगे।
नीतीश जी होंगे नहीं होंगे ये भी अलग एक अलग चर्चा है ना।
<laughs>
<laughs> नीतीश जी सबके है, एक सुबह से एक हम देख रहे हैं, एक फोटो वायरल हो रही है।
हाँ, वो पोस्टर नीतीश, हाँ
आ, संजय सर, इसी बात पर यहाँ, क्योंकि अब एक ऐसी स्थिति हो गई है ना कि हाथ भी मिलाएंगे तो डर रहेगा कि भाई कौन कौन सी नब्ज दबा दे। नीतीश जी को, नीतीश कुमार को लेकर भी ये है कि वो आ, जिसके दुश्मन है ना वो तो चौकन्ना है ही, लेकिन जिसके जिसके दोस्त है वो ज्यादा अलर्ट है, ज्यादा खतर, खतरे में महसूस कर रहा है खुद को।
देखिए, मुझे बोलना तो नहीं चाहिए, एक सांप होता है दो मुहा सांप, तो कहाँ से काटेगा किसी को पता नहीं रहता, तो शायद उन्हीं के लिए शब्द सही है, लेकिन मैं बोलना नहीं चाह रहा था, लेकिन मैं बोल देता हूँ क्योंकि मुझे कोई राजनीतिक लाभ किसी से नहीं चाहिए।
जी,
देखिए, गठबंधन की जब भी राजनीति होती है तो कहीं ना कहीं इस तरह की संभावनाएं रहती हैं और कहीं ना कहीं जो खुल के नीतियां बनाना, चाहे पॉलिसीज बनाना होता है, चाहे डिसीजन लेना होता है, वो खुल के नहीं हो सकता है और कहीं ना कहीं देखना पड़ेगा। देखिए दोनों, चाहे चंद्रबाबू नायडू हों चाहे नीतीश कुमार, आर्म ट्विस्टिंग तो जरूर करेंगे और अपने मन मनमाफिक चीज पाने की कोशिश करेंगे। जैसे मैनिफेस्टो की बात हो रही थी, उसको कैसे मैनेज किया जाएगा। चलिए मैनेजमेंट हो भी जाता है तो स्पेशल राज्य का दर्जा होगा, स्पेशल पैकेज की बात होगी, अननेसेसरी डिमांड की जाएगी।
जी।
उस डिमांड को मीट करने में कहीं ना कहीं बहुत सी चीजें ऐसी हो जाती हैं जो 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 चीजें दस साल में नहीं करनी पड़ी वो हो सकती, करनी पड़ सकती है। तो देखिए ऐसा है कि कठिन समय है, अब ये देखना है कि कौन कौन से लोग इनसे साथ जुड़ते हैं, कौन कौन सी पार्टियां जुड़ती है। लेकिन हाँ, ये तो कह सकता हूँ जो चुनाव हुआ है, आ, मैं नरेंद्र मोदी जी को बधाई दूंगा कि वो अकेले बल पे 292 का अगर आंकड़ा दिख रहा है या 240 का आंकड़ा बीजेपी का दिख रहा है, तो ये बीजेपी के कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं है, ये ये जो वोट मिला है वो नरेंद्र मोदी के चेहरे पे मिला।
मोदी के नाम पर मिला है, जाहिर तौर पर मोदी मैजिक जो है वो बना रहा है, क्योंकि नॉन परफॉर्मिंग एमपी भी जीत गए जिन पर हम लगातार
बिल्कुल।
हाँ, नागर साहब ये कह रहे हैं कि मुझे उनके नाम पर वोट दे दो।
जी जी हाँ बिल्कुल। तीसरी बार से दिल्ली में उतारा गया मनोज तिवारी को और सिर्फ इकलौते वो थे जिन्हें रिपीट किया बीजेपी ने, और उन्होंने कहा कि मुझे नहीं, नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए वोट दो, और
जी। जी
अपर्णा,
उन्हें वोट मिला। करीब साढ़े तीन लाख के अंदर से वो कन्हैया कुमार से आगे जीत गए हैं।
जी
अपर्णा मैं पांच सेकंड में खत्म कर लूंगा। देखिए ऐसा कोई भी एमपी ले लीजिए आप, मैं शिवराज जी को मतलब बधाई दूंगा जो एमपी हो या छत्तीसगढ़, दोनों लोग का परफॉर्मेंस दोनों स्टेट का बहुत बढ़िया रहा है।
जी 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 हाँ,
लेकिन अगर बाहर निकल के बात करें या पूरे देश की बात करें तो कोई भी एमपी ऐसा खड़ा होकर नहीं बोल सकता कि भैया मेरे वजह से मैं जीता हूं। कहीं ना कहीं मोदी जी का आशीर्वाद प्राप्त था, या एक कह सकते हैं जो बाट होता पाव किलो का, वो मोदी जी के नाम का था, तभी वो जीत पर जीत सके हैं।
हम्म
जी जी, ये बात भी सही है। मनोज तिवारी जी में खोजना पड़ता है कि गाने के अलावा और क्या क्या अच्छा है। सवालों के जवाब भी वो ऐसे देते हैं कि मीम्स ज्यादा बनते हैं। गंगवानी साहब, मैं आपके पास आना चाह रहा हूं। एक बड़ी दिलचस्प बात है, बहुत बेहतरीन फाइट आपने दी, लेकिन Madhya Pradesh छत्तीसगढ़ में परफॉर्मेंस लो या लगभग खत्म। एक मैं सवाल आपसे करना चाह रहा हूं कि जिस एग्रेशन के साथ आप आगे बढ़े, जिन मुद्दों के साथ आ, आप आगे बढ़े, उसमें आपको अपर एज भी मिला क्योंकि बीजेपी डिरेल होती हुई नजर आई। यही आप अगर और शुरू से करते तो क्या Madhya Pradesh छत्तीसगढ़ में बेहतर तस्वीर नहीं होती?
देखिए, दो से तीन चीजें बहुत महत्वपूर्ण हैं। मैं इस बात को स्वीकार करता हूं आपके चैनल पे कि हमारी कांग्रेस पार्टी के आशय के अनुरूप हमने जो छत्तीसगढ़ और Madhya Pradesh में अनुमान लगाए थे वो हमारे उसमें सक्षम नहीं हो पाए। कहीं छोटी हमारी गलतियां हो सकती है जो समीक्षा बैठक में स्थिति क्लियर होगी। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है कि जो लोकसभा 2024 का चुनाव है ये सिर्फ छत्तीसगढ़ और Madhya Pradesh का नहीं है, ये पूरे देश का चुनाव है। आज इस प्रकार से सीटों में गिरावट आ रही है, 70 से 80 सीटें सीधा भारतीय जनता पार्टी की कम हो रही है।
इसको भी मोदी सरकार की सफलता मानते हैं। मैं इस बात को स्वीकार नहीं करता। देखिए, सबसे महत्वपूर्ण है कि इस बार का चुनाव कांग्रेस पार्टी ने नहीं लड़ा, इस बार का चुनाव देश की आम जनता ने लड़ा, क्योंकि ये लोकतंत्र को बचाने की लड़ाई थी, देश के संविधान को बचाने की लड़ाई थी।
हम्म
और लगातार भारतीय जनता पार्टी इस बात को स्वीकार,
Madhya Pradesh में लोग ना लोकतंत्र को खतरा नजर आया जनता को, और ना संविधान को खतरा नजर आया। इसका मतलब
दुर्भाग्यपूर्ण।
मेरा मेरा एक निवेदन है आपसे, अगर कोई प्रश्न हो तो जोड़ लीजिए, मैं एक साथ जवाब दे देता हूं सारे प्रश्नों का।
जी आ, बहुत, हाँ प्लीज कंटिन्यू। कुछ तकनीकी दिक्कत है, गंगवानी साहब का के ऑडियो को और सिग्नल को प्लीज चेक करें जरा। दिनेश सर लगातार बने हुए हैं, पंकज पंकज जी लगातार बने हुए हैं। दिनेश सर, मैं आपके पास आना चाह रहा हूं इसी बात को लेकर, कांग्रेस और बेहतर तरीके से अपने कैंपेन को लीड कर सकती थी और शायद इससे बेहतर वो नतीजे लेकर आ सकती थी, एक बात। दूसरी बात कि तेलंगाना और कर्नाटक दोनों जगह पर ज्यादा माइलेज कांग्रेस ले सकती थी, वहां पर भी नुकसान हुआ। दिनेश सर।
देखिए ललित जी, मैं एक दो एग्जाम्पल आपको दूंगा, एक Madhya Pradesh के ही हैं दोनों, एक फग्गन सिंह कुलस्ते और दूसरे गणेश सिंह।
हाँ,
दोनों विधानसभा चुनाव लड़ते हैं, उस वक्त भी मोदी जी का चेहरा थे और दोनों विधानसभा का चुनाव हार जाते हैं, लेकिन दोनों लोकसभा का चुनाव जीत जाते हैं।
जी।
तो ये जो जीत है ये कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी का जो कैंडिडेट था या उनका जो जिस तरह का मैनेजमेंट होना चाहिए, जो आप ललित कह रहे थे कि पार्टी और अच्छे से उसको मैनेज कर सकती थी और अपने आप को कांग्रेस पार्टी अच्छा परफॉर्म कर सकती थी, तो वो परफॉर्म तो तब करती जब उसके पास संसाधन होते, जब उसके पास पैसा होता। कैंडिडेट के पास अपना कुछ तो था नहीं, बहुत सारे लोग छोड़कर चले गए थे, तो आप चुनाव
हाँ,
अकाउंट्स फ्रीज थे,
लड़ते कैसे? अकाउंट फ्रीज थे, बहुत सारी चीजें थी जो मैंने इसलिए ये दो एग्जाम्पल दिए क्योंकि जब वो दो चेहरे हार
हम्म
ऑडियो आ रहा है, वीडियो नहीं है।
गए और इस चुनाव में जीत गए तो कहीं ना की जो जनता है वो उनको उस वक्त रिजेक्ट कर चुकी थी, लेकिन इस बार उनको मजबूरी में उसे स्वीकार करना पड़ा।
जी,
बहुत सारे इक्वेशन बदले, बहुत सारी चीजें हमने सतना में देखेंगे तो सतना का गणित अलग मिलेगा, मंडला का गणित अलग मिलेगा। आप देखिए ना कि कई जगह तो जो, जो बहुजन समाजवादी पार्टी एक जो महत्वपूर्ण फैक्टर होती थी, वो फैक्टर भी इस बार कहीं नहीं था।
हम्म
जो बात हो रही थी संविधान बचाने की, जो बात हो रही थी Madhya Pradesh में, तो वो भी नहीं दिखा, क्योंकि सिर्फ एक कारण था कि कांग्रेस के पास अपना कैंपेन मैनेज करने के लिए चेहरे नहीं थे।
जी,
आप
हाँ,
हम्म
जीतू पटवारी जी को देखिए, उनके पास एक्सपीरियंस क्या था, उनकी पब्लिक अपील क्या थी, उनकी सब, उनके नाम पर सवाल कितने लोगों की भीड़ आ सकती थी। मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा कोई पब्लिक अपील नहीं थी, लोग जानते भी नहीं थे।
हम्म, अपनी सीट भी हार के बैठे हो।
उमंग सिंघार उनके जो ट्राइबल वहां तो, तो ये जो जब इस तरह की लीडरशिप होगी जिसकी पब्लिक अपील नहीं होगी, तो उस राजनीतिक दल से आप बहुत ज्यादा उम्मीद कर नहीं
हम्म, ठीक,
और कमलनाथ छिंदवाड़ा तक ही सीमित हो गए थे, लेकिन छिंदवाड़ा भी बीजेपी
सकते। उनका जो, जो
हाँ,
ने छीन लिया और दिग्विजय सिंह राजगढ़ तक सीमित हो गए थे। पंकज जी यहाँ पर कुछ कहना चाह रहे थे बीच में। पंकज जी, गंगवानी जी आएंगे आपके पास, एक पंकज जी बीच में कुछ कहना चाहते हैं।
देखिए, मैं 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 निवेदन कर रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी के 400 पार की बात सब कर रहे हैं, पर कांग्रेस पार्टी के जो नेता देश में 300 295 सीटों की बात करते थे, Madhya Pradesh में 15-20 सीटों की बात करते थे, खटाखट ठकाठक की बात करते थे, उनकी कोई बातचीत नहीं कर रहा।
जी पंकज जी।
जो डर के मारे वायनाड के अलावा रायबरेली से भी लड़े, तो आज समाजवादी पार्टी के सारे कोई इक्वेशन सेट करके यदि आप जीत गए और 30-40,
तो आपने Madhya Pradesh Chhattisgarh में कर तो दिया सफा चैट।
नहीं सर, मैं ललित जी मैं वो बात ही नहीं कर रहा सर, मैं तो ये आग्रह कर रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी पर सवाल कौन खड़े कर रहा है?
हाँ।
जो परास्त हुए, पराजित हुए, जो प्रतिस्पर्धा में कहीं नजर नहीं थे, वो सवाल खड़े कर रहे हैं।
हाँ।
जिस एनडीए कोई प्रीपोल अलायंस है भाई साहब, कोई चुनाव के बाद की गठजोड़ है क्या? प्रीपोल अलायंस है एनडीए के साथ। और अभी गठबंधन की बात हो रही थी भाई साहब, मोदी जी के पहले कार्यकाल में भाजपा की दो सौ बयासी सीटें गठबंधन की, एनडीए की सरकार, गठबंधन के लोग मंत्री। मोदी जी के दूसरे कार्यकाल में भाजपा की 303 सीटें, गठबंधन की सरकार, गठबंधन के लोग मंत्री। मोदी जी के तीसरे कार्यकाल में गठबंधन की सरकार, गठबंधन के लोग मंत्री। तो इससे अंतर नहीं पड़ता कि भारतीय जनता पार्टी दो सौ बयासी पर है कि 303 पर है कि 240 पर है।
जी।
हम अटल जी के समय से एनडीए के नाम का जो गठबंधन बना उसका गठबंधन धर्म निभाते हैं।
ठीक।
बीजेपी का नंबर ऑफ सीट्स कुछ भी हो सकता है, तो उसको हम फॉलो करेंगे, पहले भी फॉलो किया।
हम्म गंगवानी जी ठीक है,
ये टीएमसी क्या बात कर रहे हैं, मैं तो
ठीक।
पंकज जी तो कह रहे हैं कि देखिए
अपना
जी
हम तो मजबूत थे, मजबूत है, आगे भी रहेंगे, लेकिन आपके 295 का क्या हुआ? सिद्धू मूसेवाला का गाना याद कर रहे थे राहुल गांधी।
देखिए, महत्वपूर्ण यह है कि ये अपने आप को सफलता मान रहे हैं। 60 से 70 सीटों की गिरावट को अगर ये सफलता मानते हैं, मोदी के 10 साल की सफलता मानते हैं, तो ये इनका चरित्र दिख रहा है छत्तीसगढ़ की जनता, देश की जनता को।
है, अरे है ना भाई, अरे है सफल, अरे जो हार गए उनका चरित्र नहीं दिख रहा।
शांति से सुन लीजिए, मैंने बहुत शांति से आपकी बात को सुना।
अरे भाई तो सफल है ना भाई, सरकार बना के रहे
देखिए, महत्वपूर्ण यह है कि ललित जी इनको शांत करा दीजिए, प्रोटोकॉल को फॉलो करिए, मैं बहुत कुछ बोल सकता हूं आपको।
अरे पंकज जी, ठीक ठीक ठीक, पंकज जी सुनना चाहिए, इससे पहले उनके सिग्नल में भी प्रॉब्लम चली
भाई। मैं
शांति से सुन लीजिए पंकज जी, मैंने बहुत शांति से सुना आपकी बात को।
गई थी। पंकज जी प्लीज आएंगे आपके पास। अरे आप तो आप तो मोटिवेशन वाले गुरु हैं, प्लीज थोड़ा सा, प्लीज प्लीज गंगवानी जी को सुनेंगे, मैं आऊंगा आपके पास। पंकज जी प्लीज, गंग
की मेजोरिटी है कि नहीं सर?
जी देखिए ललित जी, महत्वपूर्ण यह है कि ये कांग्रेस
आएंगे आएंगे आपके पास पंकज जी, आ रहे हैं, अरे आ रहे हैं भाई, आप इतना मुस्कुरा मुस्कुरा कर सब खेल कर जाते हैं, आ रहे हैं आपके पास।
सर मेजोरिटी है ना जीत।
गंगवानी साहब प्लीज कंटिन्यू।
चलिए बोलिए गंगवानी जी बोलिए।
जी जी देखिए, महत्वपूर्ण है कि कांग्रेस पार्टी का ये आरोप नहीं है, ये देश की जनता कह रही है कि जिस प्रकार से अनंत हेगड़े, ज्योति मिर्गा, अरुण गोविल, गिरिराज से लगातार इस बात को अंडरलाइन करते रहे कि 400 सीट से ज्यादा लाएंगे और देश के संविधान को बदलेंगे। आज बिहार के उपचुनाव के समय आरएसएस प्रमुख स्पष्ट रूप से कहते रहे कि आरक्षण की समीक्षा करके समाप्त करने का समय आ गया। इनके आरएसएस के प्रवक्ता मनमोहन वैद्य ने अंडरलाइन किया कि भैया हम आरक्षण की समीक्षा
नहीं गलत बात ललित जी,
नहीं नहीं, लेकिन अमेंडमेंट
करके समाप्त कर देंगे।
असत्य आरोप है
तो अमेंडमेंट
लेकिन
ललित जी, ललित जी असत्य है।
तो कॉन्स्टिट्यूशन में आपकी सरकारों के समय में भी हुए हैं ना।
ललित जी, ये झूठ बोले जा रहे हैं कांग्रेस के द्वारा।
ज्योति जी और कुछ प्रश्न तो जोड़ लीजिए, मैं जब बोलना शुरू करता हूं तो ज्योति जी आप प्रश्न ना पूछे, मेरा निवेदन है, मैं बात कंप्लीट कर लूं।
मैं मैं ललित जी मैं उदाहरण देता हूँ, ललित जी मैं उदाहरण देता हूँ।
देखिए महत्वपूर्ण यह है, अरे इतना क्यों बौखला रहे हैं पंकज जी, इतना क्यों बौखलाहट दिख
नहीं नहीं, आप गलत बोल रहे हैं, आप गलत बोल रहे हैं, अरे परम पूज्य का नाम लेके गलत बोल रहे हैं आप।
ठीक है, ठीक है, सभी के
रही है, इतना
देखिए।
पास स्लॉट नहीं है, सभी के पास स्लॉट नहीं है, सभी थोड़ा पेशेंस दिखाइए।
क्यों गुस्सा हो रहे हैं आप? ललित जी आपकी जिम्मेदारी है, ज्योति जी।
देखिए आज लड़ने का दिन नहीं है, आज तो जो नतीजे आए उन पर मंथन करने का, उत्सव करने का दिन है, जो भी अपने तरीके से करना चाहे। फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए हम रुक रहे हैं, जल्द लौटते हैं।